हैदराबाद के हमारे दोस्तों, आज हमने हैदराबाद सिटी पुलिस की तरफ से GANDHI HOSPITAL में जो पुलिस ऑफिसर्स 24 आवर्स ड्यूटी कर रहे हैं, उनसे बातचीत की, उनसे मीटिंग की। सबसे पहले तो GANDHI HOSPITAL के सभी medical staff, doctors, nurses, sanitary workers, technicians, जो हमारे भाई बहन वहाँ फ्रंट लाइन वॉरियर्स के तरह से काम कर रहे हैं, उन सबको तहे दिल से शुक्रिया अदा करता हूँ, सैल्यूट करता हूँ सिटी पुलिस के तरफ से। उनके साथ हमारे सिटी पुलिस के जो ऑफिसर्स काम कर रहे हैं, उन सभी को भी मैं सैल्यूट करता हूँ। आज जिन ऑफिसर से हमारी बातचीत हुई, एसीपी गोपालपुरम, जो कि ओवरऑल इंचार्ज थे आज, उन्होंने पूरी डिटेल में बताई कि वहाँ पुलिस डिपार्टमेंट के तरफ से हर समय हर विंग को, हर ब्रांच को सेफ्टी, सिक्योरिटी और कोऑर्डिनेशन में मदद मिल रहा है। एसीपी श्रीनिवास, एसीपी हरि कृष्णा और लगभग 30 सब इंस्पेक्टर हर शिफ्ट में काम कर रहे हैं। हम लोग जहां तक बाहर के लोगों का सवाल है, अटेंडर्स, अटेंडेंट्स को, हेल्पर्स को बाहर ही रोक रहे हैं, जिसमें कि अंदर ज़्यादा भीड़ ना हो। सारी बिल्डिंग में जो एडमिशन होती है, जो वहाँ एम्बुलेंस का रश होता है, उसके लिए हम लोगों ने एक क्विक रिएक्शन टीम अलग से बनाया है। जो मेन बिल्डिंग है GANDHI HOSPITAL का, उसके पूरे 7 फ्लोर में, हर फ्लोर में हमारे एक-एक सब इंस्पेक्टर्स ड्यूटी पर हैं। GANDHI HOSPITAL का जो मॉर्चुरी है, वहाँ भी दोनों मॉर्चुरी में, कोविड मॉर्चुरी और नॉन कोविड जनरल मॉर्चुरी में हमारे सब इंस्पेक्टर्स कांस्टेबल ऑफिसर्स के साथ ड्यूटी कर रहे हैं। वहाँ अलग से हम लोगों ने पुलिस के लिए एक टेंट भी लगाया है। सेवा भारती ऑर्गेनाइजेशन से हम लोग कोऑर्डिनेट कर रहे हैं। मेडिकल कॉलेज, अ, के लोगों से हम लोगों ने रिक्वेस्ट किया और उन्होंने हमें इजाज़त दी कि हमारे ऑफिसर्स को वहाँ का रेस्ट रूम, वॉशरूम यूज़ करने को मिले। Assistant commissioner of police detective department के श्रीनिवास राव, वो आज मेन गेट पर ड्यूटी कर रहे थे और उनके साथ डिटेक्टिव इंस्पेक्टर महाकाली पुरुषोत्तम, वो भी गेट पर थे और अटेंडर से बात कर रहे थे। उनको समझा रहे थे कि उन, उन लोगों का अंदर जाना उचित नहीं है। जो मेन बिल्डिंग है वहाँ पे आज हमारे इंस्पेक्टर मुरली और उनके साथ 7 सब इंस्पेक्टर्स जो हर फ्लोर पर हैं ड्यूटी कर रहे हैं। जो इमरजेंसी बिल्डिंग है वहाँ पे हमारे इंस्पेक्टर थिमप्पा तैनात हैं और उनके साथ इंस्पेक्टर रविंदर, जो कि गांधी स्टैचू और नेबरिंग एरिया में एंबुलेंस मूवमेंट को कोऑर्डिनेट कर रहे हैं। जो मॉर्चरीज में डेड बॉडीज़ हैं उनका कोऑर्डिनेशन, अर्ली मॉर्निंग जो फैमिली मेंबर्स की भीड़ रहती है डेड बॉडी को कलेक्ट करने के लिए उसका कोऑर्डिनेशन, हर डिस्ट्रिक्ट के स्पेशल ब्रांच लोकल पुलिस को जो हमारी डेड बॉडी डिस्पोजल टीम के हेड हैं मादी पार्टी श्रीनिवास एडिशनल डीसीपी, जो गवर्नमेंट ऑफ इंडिया के गाइडलाइंस जो कोविड डेड बॉडी को कैसे डिस्पोज किया जाए सबको एक्सप्लेन करते हैं, सबको बताते हैं, सबको एडवांस में बताते हैं कि क्या करना है। उसी तरीके से हमारे assistant commissioner of police CCS में हरि कृष्णा है, जिनकी ड्यूटी तीन बजे से लेकर रात को ग्यारह बजे तक है, उनसे भी बातचीत हुई। हमारे मेन गेट पर इंस्पेक्टर बालगंगी रेड्डी हैं, जो सुबह सात बजे जिस समय हैवी रश रहता है गांधी हॉस्पिटल के गेट पे, वहाँ पे मौजूद रहते हैं और कुछ लोगों जिनको डॉक्टर के परमिशन से अंदर टिफिन ले जाना अलाउड है उनको भी उनसे उनके साथ भी कोऑर्डिनेट करते हैं। इंस्पेक्टर श्रीधर जो GANDHI HOSPITAL के मेन गेट पे हैं और उस, उनके आसपास के नाइन पॉइंट्स को कवर करते हैं, उनके अंडर में लगभग 22 टीम्स पुलिस ऑफिसर्स की टीम है। डिटेक्टिव इंस्पेक्टर बोयनपल्ली के अकरम बाबा 20 कांस्टेबल ऑफिसर के साथ एम्बुलेंस मूवमेंट दिन में दो बजे से लेकर रात को नौ बजे तक कोऑर्डिनेट करते हैं। रिजर्व इंस्पेक्टर नागराजू जो पहले होमगार्ड देखते थे, पिछले दस दिनों से GANDHI HOSPITAL में आरआई प्रशांत के साथ ड्यूटी कर रहे हैं। नेताजी जो हमारे डिटेक्टिव इंस्पेक्टर कारखाना के हैं, उन्होंने रात को गांधी मेन, मेन GANDHI HOSPITAL के मेन गेट पर ड्यूटी की। उनके साथ इंस्पेक्टर वेंकट रेड्डी, इंस्पेक्टर रमेश कुमार, ये लोग सब पूरे आठ फ्लोर्स पर घूमकर हर जगह का सेफ्टी सिक्योरिटी और कॉन्फिडेंस बिल्डिंग एक्सरसाइज किए। डिटेक्टिव इंस्पेक्टर महाकाली पुरुषोत्तम सुबह सात बजे से लेके दो बजे दिन तक अपने बीस पुलिस ऑफिसर्स के साथ ड्यूटी की। डिटेक्टिव इंस्पेक्टर थिमप्पा जो कि तुकाराम गेट के हैं, पुलिस स्टेशन के हैं, डिटेक्टिव इंस्पेक्टर थिमप्पा सारी बिल्डिंग के इंचार्ज हैं, जहां लगभग 180 के लगभग बेड है और साथ में वो क्यू सिस्टम भी देखते हैं और अटेंडर्स का से भी कोऑर्डिनेट करते हैं, जो पेशेंट का एडमिशन होता है और साथ में डॉक्टर्स और नर्सेज से बा, से बातचीत भी करते रहते हैं। सिटी सिक्योरिटी विंग के हमारे इंस्पेक्टर ऑफिसर मुरलीधर हैं, वो मेन बिल्डिंग के इंचार्ज हैं, जिनके साथ पूरे सेवन फ्लोर्स की सिक्योरिटी सिक्योरिटी की जिम्मेवारी है। चिलकलगुड़ा के हमारे इंस्पेक्टर नरेश, जिन्होंने एक बहुत अच्छा व्हाट्सएप ग्रुप बनाकर रखा है, जिसमें कि सभी पेशेंट के रिलेटिव्स और अटेंडर्स उनसे कोऑर्डिनेट करते रहते हैं और उनको जानकारी भी मिलती रहती है। डिटेक्टिव इंस्पेक्टर चिलकल चिलकलगुड़ा संजय, जिनकी जितनी भी काम की जिनके काम की जितनी भी तारीफ़ की जाए वो कम है। वो टोटल 900 से ज़्यादा जो इन पेशेंट हैं उन सभी के अटेंडर से बात करते रहते हैं और ये व्हाट्सएप ग्रुप से वो सारी building, intensive care unit, ventilator bed, हर जगह की जानकारी कहाँ क्या हो रहा है लोगों को बताते रहते हैं। वो जो सीनियर रेसिडेंट डॉक्टर्स हैं, जो पीजी डॉक्टर्स हैं, उनसे भी टच में रहते हैं। जो फोर्थ क्लास के एम्प्लॉयज़ हैं उन उनसे टच में रहते हैं। और जो नर्सेज हैं, लगभग 600 से ज़्यादा नर्सेज हैं, सबसे कोऑर्डिनेट करते रहते हैं। इनकी एक और तारीफ़ की बात है कि जो लोग ख़ास करके ऐसे पेशेंट हैं जो प्रेग्नेंट लेडी हैं, जिनके साथ एक अटेंडर की ज़रूरत बहुत है, उनको भी ये ये लोग कोऑर्डिनेट करते हैं। तो इसके साथ साथ ये भी हम लोग सोच हम सबको बताते हैं कि किसी भी हाल में पुलिस के तरफ से एनओसी की ज़रूरत नहीं है। ये मैं सबको बताना चाहता हूँ, सभी पब्लिक को, कि एनओसी की ज़रूरत पुलिस के तरफ से नहीं है। कोई भी पुलिस ऑफिसर एनओसी का डिमांड नहीं करेंगे, कोई भी दूसरी एजेंसी भी पुलिस एनओसी की का डिमांड नहीं करेंगे। तो ये आज मैं सोचा कि गांधी हॉस्पिटल में जो इंतज़ामात हो रहे हैं हमारे सिटी पुलिस के तरफ से, उसके बारे में मैं आप लोगों से थोड़ी जानकारी शेयर करूं। ये चैलेंजिंग सिचुएशन है, हर चीज़ बिल्कुल परफेक्ट नहीं हो सकता है, कहीं 19-20 कहीं ऊपर नीचे ज़रूर होगा। उस उस गल, उस गलतियों को आप लोग माफ़ करें। हम लोग सब मिलकर इस क्राइसिस से लड़ रहे हैं और हम लोग को जीतना है, सब लोग मिलकर जीतना है। किसी की शिकायत करने से फ़ायदा नहीं होगा। हम लोग मिलकर बेहतर से बेहतर काम करें और साथ में प्रेयर, प्रार्थना और दुआ भी करते रहें। शुक्रिया। Anjani Kumar, commissioner of police, Hyderabad.
Digital pulse oximeter दो हजार नौ सौ निन्यानवे की जगह सिर्फ चौदह सौ निन्यानवे रुपए में। होलसेल और रिटेल खरीदारी के लिए तशरीफ लाए M P mall, Big Bazaar, fourth floor, Abids या स्क्रीन पर दिए गए नंबर्स पर राब्ता पैदा करें या डिस्क्रिप्शन में दी गए लिंक पर क्लिक करके ऑर्डर बुक कराएं।